ह Heb l o आज की विडियो हम देखेंगे पार्स और इंपोर्ट गया है सास में तो मैं आपको बता देता हूं कि पार्सियल और इंपॉर्ट दोनों साथ में वर्क करते हैं तो आई आपको मैं प्रेक्रिकल बता देता हूं तो यहाँ पर मैं तो मैं आपको बता देता हूं एक बात की चुँए हमारा फोल्डर है तो हमारा फोल्डर में इंडेक्स है और सैस है तो यहां पर मैं एक डिफरेंट फाइल क्रेट कर लेता हूं कुछ दूसरे CSS फाइल में क्रेट कर लेता हूं तो यहां पर इस फाइल को मैं क्रिएट करता हूं उसका जो नेम है वह मैं लिख देता हूं style1 तो मानलो मैंने style1 .scss लिख दिया और enter देता हूँ तो जब enter देता हूँ तो यहाँ पे style1 की यहाँ पे भी CSS अपने अप्रेट हो गई तो उसका कोई मतलब नहीं है तो मुझे अब क्या करना है यह style1 है वो style .scss में मुझे import करवानी है मैं क्या करने जा रहा हूँ कि यह file है वो इसके अंदर मुझे import करवानी है तो इस file को create करने के लिए मुझे इसका name है वो उस अलग देना पड़ेगा ठीक है तो यहाँ पे मैं इसका name है वो edit करता हूँ और उसके आगे मैं सिर्फ underscore लगा देता हूँ ठीक है तो जब underscore के साथ जब file शुरू होती है तो यहाँ पे यह css में उसकी file कभी create नहीं होती ठीक है तो यहाँ पे सास के अंदर underscore देके मुझे यह इस file को create करना बढ़ा ठीक है तो अब style 1 है उससे मुझे यहाँ पे style के अंदर यानि की link करवाना है तो यहाँ पर मैं इसे edit कर लेता हूँ पहले तो यहाँ पर मेरे पास एडिट हो के आगे है तो यहाँ पर HTML है उसके अंदर हमारे पास पीट है तो यहाँ पर style 1 के अंदर मैं पीक के लिए property लिगता हूँ ठीक है तो इसका color मैं देता हूँ basic red तो आगे तो यहाँ पर color नहीं आएगा क्यों नहीं आएगा आपको पताए यह क्योंकि जब यह फाइल है वह यहाँ पर style note scss में import नहीं की है ठीक है तो यहाँ पर मुझे इस file को यहाँ पर import करानी है तो import कराने के लिए मैं क्या करता हूँ ठीक है तो यहाँ पे import के लिए मुझे लिखना है एड़रे यहाँ लिखना है import और space देखे अगर आप space नहीं दोगे तो भी चलेगा यहाँ पे यह एड़रे इंपोर्ट ठीक है और यहाँ पे इसके अंदर आपको double code के अंदर भी देना है तो भी दे सकते हो अगर single code के अंदर भी आपको देना है तो भी दे सकते है add the right import single code और उसके अंदर आपकी जो file है जो file आपको import करा रही है उसका name underscore style1.scss अब यह file यहाँ पे आ गई है तो आपको मैं समझा देता हूँ पहले से इस file में प्रोपर्टी लेखी इस file को हमने style में import कराया ठीक है इस file को हमने यहाँ पे import कराया तो यहाँ पे semi colon देता हूँ import कराके इस file को यहाँ पे आ गई है ठीक है तो आप देख सकते है css में अपने property create हो गई और यहाँ पे admin आ रही है वह file तो अब यहाँ पर ब्रावजर में जाके refresh करूंगा तो इसका color रहे हो जाएगा ठीक है अगर आपको कोई css file में आपको multiple file जब आपको import करने तब के लिए यह use import हो सकता है तो मैं आपको बता हूँ जब आप बड़े project पर काम कर रहे है तो आपके पास css एक सास फाइल नहीं अगर एक से more than one file आपके सामने यह आ जाएगी तो आपको के करना पड़े है इसी तरह import करवाना पड़ेगा ठीक है जब आप बड़े project पर काम करते हो यह basic level पर तो आपको simply SI सिखना है तो मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ कि अब यह फाइल यहाँ से style one import हो गई है यहाँ अगर आप इस फाइल को भी यहाँ पर लिख देते हो पी के लिए मानलो अब लिखते हो फोंट सोरी अब लिखना है फोंट साइज मानलो 25 पिक्सल में लिख देता हूँ और यहाँ करके यहाँ पर ब्लॉजर में रिफ्रेश करता हूँ तो भी आपके सामने यह आ जाएगा और यहाँ पर इस style css में भी आपको दिखने को मिल जाएगा कि जो पहले आपकी फाइल आ रहे है उसमें से यह पी टिक रह रहा है और दुसरे में यहाँ यह पी टेक के लि दो भी यह कुछ इसमीन नहीं होगा तो भी आपके सामने यह आ जाएगा ठीक है तीन कीओ आने अभी तक यहाँ पे लीकिया है चालोगा तो यहाँ पर दूही रे जाएंगे to तो यहां पर भी यह वैसा ही है ठीक है तो इसको हम बोलते हैं इंपोर्ट और पार्सेल्स ठीक है तो यहां पर मैं आपको बता देता हूं को अगर आपको कोई समझ में नहीं आ रहा है तो आप मुझे कमेट में भी बता सकते हैं ठीक है तो यहां पर पार्सेल्स और इंपोर् अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक लिए टेक केर, बाई फ्रेंड्स